नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूँ करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। astro tak को देख सकते हैं TAK App से, साथ ही साथ Facebook और यूट्यूब से भी। तो TAK App ज़रूर डाउनलोड करें और Facebook पे लाइक, कमेंट, शेयर, फॉलो और यूट्यूब पे बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब ज़रूर करें। इसके अलावा यदि आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं www.astrotak.com पे। यहाँ पर आप मुझे अपना प्रश्न लिखकर भी भेज सकते हैं और कॉल के द्वारा भी अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे इत्र की। इत्र के खास उपायों से बदल सकती है आपकी ज़िंदगी और साथ ही साथ कौन से ग्रह जो हैं इत्र को प्रभावित करते हैं, कौन से ग्रहों को आप इत्र का प्रयोग करके मजबूत कर सकते हैं, इन सब विषय पे चर्चा करेंगे। इत्र को अगर देखा जाए तो मनोवैज्ञानिक तौर पे, धार्मिक तौर पे बहुत अधिक मान्यता दी जाती है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि इत्र का प्रयोग करने से आपका शुक्र ग्रह यदि अशुभ ग्रहों की दृष्टि से पीड़ित है या फिर अशुभ परिस्थितियों में बैठा हुआ है, अशुभ भाव में बैठा हुआ है, तो कहीं ना कहीं आपका शुक्र जो है वो मजबूत होगा। और इसके अलावा राहु यदि अशुभ ग्रहों की दृष्टि से पीड़ित है या फिर आपको दुष्प्रभाव दे रहा है तो राहु भी आपका इत्र के प्रयोग से मजबूत होगा और आपको शुभ प्रभाव देना आरंभ कर देगा। अब बहुत सारे इत्र के अलग-अलग फ्लेवर्स होते हैं, बहुत सारे अलग-अलग सुगंध होती हैं, तो कौन सी वो सुगंधें हैं जिनका प्रयोग करने से आप अपने जीवन में बहुत सारे बदलाव लेकर के आ सकते हैं। तो देखिए, हर एक इत्र की सुगंध जो है वो कहीं ना कहीं शुक्र से ज़रूर जुड़ी हुई होती है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि यदि आप केवल इत्र का प्रयोग करते हैं तो आपका शुक्र ग्रह जो है वो मजबूत होता ही होता है। मगर यदि आपको राहु के दुष्प्रभावों से बचना है तो आप यदि चंदन के इत्र का प्रयोग करते हैं, चाहे आप अपने वस्त्रों में उसको प्रयोग में लेकर आएं, चाहे आप अपने कमरे में उसको रखें, या फिर कहीं ना कहीं आप इत्र को, चंदन के इत्र को दान करें, अपने स्नान के जल में डाल करके चंदन के इत्र को अपनाएं, तो आप राहु के दुष्प्रभावों से बच सकते हैं। अब हम बात करेंगे उन खास उपायों की जिनको करने से आपके जीवन में बदलाव आएगा और चाहे आपके शत्रु हो, चाहे आपका कर्ज हो, इन सभी चीज़ों से आपको मुक्ति भी प्राप्त हो जाएगी। तो सबसे पहले बात करेंगे हम, अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके शत्रु जो है वो बहुत ज़्यादा उत्पन्न हो रहे हैं या आपका कर्ज अधिक बढ़ रहा है, तो इसके लिए आपको क्या करना है। मंगलवार के दिन हनुमान जी को एक पान ज़रूर अर्पित करें। इसके अलावा एक चोला और सिंदूर अर्पित करें। इसके साथ ही साथ आप एक चमेली के तेल का दीपक उनके समक्ष जलाएं और उनके दोनों ही कंधों पर आप केवड़े का इत्र जो है अर्पित करें। ऐसा करने से आपके जो शत्रु हैं उनका विनाश होगा और साथ ही साथ अगर आप किसी कर्ज में डूबे हुए हैं तो उससे भी आपको छुटकारा मिलेगा। ये उपाय करने के बाद आप हनुमान चालीसा ज़रूर करें। ऐसा करने से आपके जीवन में अगर किसी भी तरह की नकारात्मकता होगी तो उससे भी आपको छुटकारा शीघ्र ही प्राप्त हो जाएगा। यदि आप चाहते हैं कि आपके वैवाहिक जीवन में प्रेम बना रहे और साथ ही साथ वैवाहिक जीवन से जुड़े हुए जो भी रिश्तेदार होते हैं, आपके इन लॉज हैं या आपके रिलेटिव्स हैं, उनमें भी आप एकत्रता रहे, यानी एक साथ एकजुट होकर के परिवार रहे और प्रेम भी रहे, तो इसके लिए आपको क्या कुछ खास उपाय करने हैं ये भी जान लेते हैं। आप शुक्रवार के दिन साबूदाने से बनी हुई खीर, इसमें गुलाब की पंखुड़ियां डाल करके और मिश्री डाल करके किसी भी व्यक्ति को आप इसको भेंट में दें या फिर ज़रूरतमंद व्यक्ति को बांट दें। मगर ऐसा करने से पहले आपको माता लक्ष्मी जी की उपासना ज़रूर करनी है और इस खीर का भोग माता लक्ष्मी जी को ज़रूर लगाना है। माता लक्ष्मी जी को साबूदाने की खीर का भोग लगाने के बाद आपको गुलाब का इत्र ज़रूर अर्पित करना है और गुलाब के कुछ पुष्प जो हैं वो अर्पित करने हैं। ऐसा करने से यदि आप किसी भी व्यक्ति को इस खीर को ज़रूरतमंद व्यक्ति को दान करते हैं और अपने घर परिवार के सदस्यों को खिलाते हैं तो कहीं ना कहीं प्रेम और मिठास दोनों ही आपके परिवार को जोड़े रखेंगी और किसी भी तरह का अगर गृह कलेश होता है तो वो भी समाप्त हो जाएगा। बात करेंगे अगले उपाय की। यदि आप चाहते हैं कि आपकी आर्थिक स्थिति जो है वो मजबूत हो और किसी भी तरह की परेशानी आपको फाइनेंशियली ना आए, तो इसके लिए आपको क्या करना है। दो नोट आपको दस दस रुपए के लेने हैं और दो नोट आपको बीस रुपए के लेने हैं। इन चारों ही नोटों पे आपको चंदन का इत्र जरूर लगाना है। ये चंदन का इत्र जो है आप शुक्रवार के दिन लगाएंगे, माता लक्ष्मी का पाठ करेंगे, कनकधारा स्त्रोत का भी पाठ कर सकते हैं। इसके बाद आप इन चारों नोटों को अपने जो आपका पर्स है, जो आपका वॉलेट है, उसमें इसको रखें और इनको खर्च ना करें। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए कि ये जो नोट है बहुत ही सेफ साइड पे हो, किसी भी तरह के खर्चे में ये नोट खर्च ना हो जाए। ऐसा करने से आपका जो पर्स है वो भरा रहेगा और आर्थिक स्थिति में भी सुधार ज़रूर आएगा। तो ये कुछ खास उपाय हैं जिनको करने से आपके जीवन में खुशहाली आ सकती है और साथ-साथ आपका जो वैवाहिक जीवन है, जो आपका पारिवारिक जीवन है, वो भी मिठास भरा हो सकता है। तो इत्र के ये कुछ खास उपाय आप ज़रूर करें ताकि आपके जीवन में आपको लाभ प्राप्त हो। और भी ऐसे ही खास विषय लेकर आऊँगी मैं केवल astro tak पे। देखते रहिए astro tak. मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जय श्री राधे।